तो सबसे पहले आपको अपने लॉगिन आईडी के पेज पर चले जाना है, तो उसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से। तो पहले इस लिंक के बारे में बात, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहाँ से भी यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो। तो आपको सेलेक्ट करना है आपका जो स्टेट है, फिर अपना बस आपको सिंपली वहाँ पर एल एल लॉगिन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करने के बाद आपको एप्लीकेशन status पर क्लिक करना है। आप देख सकते हो यहाँ पर क्लिक करोगे तो अब आपके पास एल एल एप्लीकेशन नंबर डालने के लिए ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एल एल नंबर डालना है अपना और उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, तो आपका जो लॉगिन है, ठीक है, वो ओपन हो जाएगा। तो हम डाल लेते हैं, ठीक है, सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि आपका रिजल्ट क्या है, पास या फेल। तो यहाँ पर आपको एल एल टेस्ट जो रिजल्ट आप टेस्ट जो देकर आए हो, एल एल टेस्ट जो देकर आए थे, तो वहाँ पर आपको तो पता चल गया था स्क्रीन पर मैं पास हूँ या फेल हूँ, लेकिन ऑनलाइन भी चढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो वो कितने टाइम में चढ़ जाता है, एक दिन या दो दिन। एक दिन में तो ज़्यादातर चढ़ जाता है और थोड़ा अगर टाइम लगा तो दो दिन, इससे ज़्यादा आगे नहीं जाएगी, तो चिंता ना करें आप, एक दिन मान के चलें, ठीक है। तो आपको लॉगिन आईडी अपने पेज पर चले जाना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपका पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी डिटेल मिल जाएंगी, सबसे नीचे आ जाओगे तो यहाँ पर आपको अपना रिजल्ट दिख जाएगा कि मैं पास हो गया या फेल हूँ, ठीक है। और इसके बाद आपकी डेट भी लिखी है कि किस डेट में आपने दिया था टेस्ट और किसने कंडक्ट कराया था, कौन वहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे थे कि आप पास हैं या फेल है, तो अरुण प्रकाश, ठीक है, जैसे इसमें लिखा है उनका नाम लिखा होगा, सिंपल बात है। अब इसके बाद आगे क्या स्टेप हो, तो इसके बाद आगे क्या स्टेप होगा, आपका एल एल नंबर आएगा, मैसेज भी करेंगे और ऑनलाइन भी वो चढ़ाएंगे। तो उसमें कितना टाइम लग जाता है, जैसे कि मेरा कितने टाइम में आ गया था एल एल नंबर, दो दिन में। लेकिन ज़्यादा टाइम, मतलब अगर मैं किसी का एग्जांपल दूं, उसका ज़्यादा टाइम आया था वन वीक के अंदर भी आया है, ठीक है। तो वन वीक के अंदर मैक्सिमम टाइम है, और वैसे मैं अपना बताऊं तो दो दिन में आ गया था। तो एल एल नंबर जो आ जाएगा उससे आप क्या कर सकते हो, LL License को download कर सकते हो। तो मैं बताऊंगा किस तरह से download करना है, ठीक है। तो L L L L licence आप हाथों हाथ download कर लोगे जब आपका एल एल नंबर आ जाएगा। अब उस एल एल नंबर के बाद आप ये सोचोगे कि मैं आप जल्दी से फटाक से डी एल अप्लाई कर दूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आपका एल एल नंबर आएगा उस डेट से एक महीने के बाद आप डी एल अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो वो जब तक डी एल अप्लाई करने ही नहीं देगा जब तक आपका वन मंथ कंप्लीट नहीं हो जाता, तो एक महीने के बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो। आप अगर कोशिश भी करोगे ना जाकर डीएल बनवाने के लिए तो वो मना कर देगा, वो दिन दिखाएगा कि आपके पास अभी ट्वेंटी सेवन डेज रह गए हैं, अभी ट्वेंटी सिक्स रह गए हैं। तो जब तक पूरा एक महीना कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आप डीएल अप्लाई नहीं कर सकते।
और जैसे ही एक महीना पूरा हो जाएगा आपके पास मैसेज भी आ जाएगा कि आप अब अप्लाई कर सकते हो, आपका एक मंथ, वन मंथ कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब एक तो ये बात आ गई कि एलएल के एक महीने के बाद हम डीएल अप्लाई कर सकते हैं। अब डीएल जब हम बनवाते हैं, सॉरी अप्लाई ऑनलाइन करते हैं, तो उसमें जो डॉक्यूमेंट अपलोडिंग में ज़रूरत पड़ती है तो उसमें LL License की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो वहाँ पर वो हम देखेंगे जब डॉक्यूमेंट की बात आएगी। तो यहाँ पर आपके समझ में आ गया होगा कि एलएल कितना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप अभी के लिए अगर हम कहें कि दो दिन बाद या आपका एक हफ्ते के अंदर एलएल नंबर आ जाता है तो आप हाथों हाथ LL License तो कम से कम अपने पास रख सकते हो, ठीक है। अब इसको हम download कैसे करेंगे वो जान लेते हैं, ठीक है। LL License जब आपका एलएल नंबर आ जाएगा तब की बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप सारथी के होम पर चले जाएंगे, जैसे कि ये वेबसाइट मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। और अगर आपको ये वेबसाइट नहीं पता हो सारथी का, ठीक है, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस पर क्लिक करके भी यहाँ पर इसके होम पेज पर पहुँच सकते हैं। तो यहाँ पर Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in मैंने बताया था। तो यहाँ पर आप जाने के बाद प्रिंस प्रिंट लाइसेंस डिटेल पर क्लिक करेंगे। आपको प्रिंट करना है ना, तो इसके बाद आप देख सकते हो प्रिंट करना है आपको learnerlicense या drivinglicense, तो आपको तो लर्नर करना है तो लर्नर पर क्लिक कर दोगे, सिंपल। अब learnerlicense पे आगे प्रोसीड लिखा है तो प्रोसीड पर क्लिक कर दोगे, सिंपल है। फिर आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर जो आपका था वो फिल कर दोगे और डेट ऑफ बर्थ फिल कर दोगे और सबमिट पर क्लिक कर दोगे, तो वहाँ पर आपका प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं करके भी दिखा देता हूँ, चलो एक बार आपको। सबमिट पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी डिटेल आएगी और सबसे आगे लिखा होगा ब्लू कलर में प्रिंट, ठीक है, उस पर आपको क्लिक कर देना है और आपका जो learnerlicense है वो प्रिंट हो जाएगा, प्रिंट आउट आ जाएगा, ठीक है। तो बस इस तरह से आपको लाइसेंस प्रिंट करना है। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो डीएल से रिलेटेड, एलएल से रिलेटेड, तो इस video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को प्रेस कर देना इसी तरह के डीएल एलएल से रिलेटेड अपडेट पाते रहने के लिए। तो मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।